हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं बहुत ही अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का एक और हमारे नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले पंजाब किंग्स के बारे में, जहां पे हम बात करेंगे कि ग्लेन मैक्सवेल अगर पंजाब किंग्स की टीम में आ जाते हैं तो फिर से पंजाब किंग्स को क्या फर्क पड़ेगा ग्लेन मैक्सवेल के आने से। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, देखते हैं हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ दोस्तों, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो जरूर जो है सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करिएगा ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो लेकर आए तो उसका अपडेट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो दोस्तों बढ़ते हैं आगे अपने वीडियो में। तो दोस्तों बात करें पंजाब किंग्स के पास सबसे ज़्यादा पर्स अमाउंट बचा हुआ है एक सौ दस करोड़ से भी ज़्यादा रुपए, और कहीं ना कहीं पंजाब किंग्स इस बार रिकी पॉन्टिंग के साथ मिलकर काफ़ी अच्छे खिलाड़ियों की खरीदी करने वाली है, ऐसा बताया जा रहा है। क्योंकि बात करें रिकी पॉन्टिंग की तो जैसे ही वो पंजाब किंग्स की टीम से जुड़े हुए हैं उन्होंने पूरा स्क्वाड खाली करवा दिया प्रभसिमरन सिंह और अगर बात करें तो Sashank singh को उन्होंने टीम में रखा है और इसके बाद पूरी तरीके से एक नया स्क्वाड बिल्ड करने वाले हैं रिकी पॉन्टिंग। तो कहीं ना कहीं इसी के लिहाज से बताया जा रहा है कि पंजाब किंग्स काफी अच्छे तगड़े खिलाड़ियों को मोटे पैसे देकर के खरीदना चाहेगी। इसी के साथ दोस्तों बात करें तो पंजाब किंग्स अपने पुराने खिलाड़ी यानी कि ग्लेन मैक्सवेल को टीम में वापस लाने की पूरी कोशिश कर सकती है। बात करें ग्लेन मैक्सवेल की तो ग्लेन मैक्सवेल काफी तगड़ी एक खिलाड़ी है, जब इनका बल्ला बोलता है तो अकेले ही पूरे तरीके से मैच को जिताने का मादा रखते हैं। लेकिन अगर दोस्तों बात करें ग्लेन मैक्सवेल की तो साल दो हज़ार चौबीस I P L के लिहाज से बिल्कुल ही इनके पक्ष में नहीं था, ना इनकी बल्लेबाजी चली और ना ही इनके गेंदबाजी का जादू। लेकिन अगर बात करें ग्लेन मैक्सवेल की तो बल्ले और गेंद से ही दोनों ही तरीके से उन्होंने I P L में अपनी छाप छोड़ी है। तो कहीं ना कहीं पंजाब किंग्स इनके पीछे जा सकती है इस सीजन के लिए। लेकिन अगर पंजाब किंग्स जाती है तो कितने पैसे में इन्हें टारगेट किया जा सकता है। दोस्तों बात करें ग्लेन मैक्सवेल की तो इनके पास कंसिस्टेंसी का एक अगर बात करें तो शिकायत रहती है कि किसी भी फ्रेंचाइजी को कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस लेकर के नहीं देते हैं। लेकिन अगर जैसे ग्लेन मैक्सवेल को टारगेट करती है पंजाब किंग्स तो उन्हें कम से कम बारह से पंद्रह करोड़ के राशि के बीच में पंजाब किंग्स टारगेट करना चाहेगी। उसके बाद अगर दोस्तों हम बात करें और भी टीम बिडिंग लगाती है तो पंजाब किंग्स उससे ज्यादा पैसे भी ग्लेन मैक्सवेल को देना पसंद करेगी, क्योंकि बात करें पंजाब किंग्स को चाहिए रहेगा ऑलराउंडर्स की अच्छी खासी जोड़ी और ऐसे में पंजाब किंग्स के लिए ग्लेन मैक्सवेल काफी अहम साबित हो सकते हैं। ऑलराउंडर के लिहाज से ग्लेन मैक्सवेल जो कि विदेशी खिलाड़ी हैं, पंजाब किंग्स की टीम में अगर आते हैं तो कहीं ना कहीं उन्हें एक अच्छा माहौल मिलेगा। पहले वो पंजाब किंग्स की टीम की तरफ से जुड़े हुए हैं और ऑलराउंडर की भूमिका ग्लेन मैक्सवेल पूरे अच्छे तरीके से निभाते हुए नजर आएंगे। आपका क्या कहना है इसके बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा, क्योंकि दोस्तों बताया जा रहा है कि रिकी पॉन्टिंग जैसे कि ऑस्ट्रेलिया मुल्क के वो भी खिलाड़ी रह चुके हैं तो कहीं ना कहीं ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ियों पे ज्यादा फोकस करते हुए दिखाई दे सकते हैं इस सीजन में। लेकिन अगर दोस्तों बात करें दिल्ली की फ्रेंचाइजी से भी जुड़े हुए थे रिकी पॉन्टिंग, तो कहीं ना कहीं ऋषभ पंत के लिए बताया जा रहा है कि रिकी पॉन्टिंग उन्हें जरूर लेकर आएंगे पंजाब किंग्स की टीम में। आपका क्या मानना है इन दोनों खिलाड़ियों के बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
ऋषभ पंत और ग्लेन मैक्सवेल दोनों अगर पंजाब किंग्स की टीम से जुड़ जाते हैं तो पंजाब किंग्स को कितना बड़ा फायदा होगा, ये तो आने वाले आईपीएल में ही देखने को पता चलेगा। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो वीडियो में बस इतना ही, आशा करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को देखने के लिए और अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।